सीवान विधानसभा क्षेत्र के निर्दलीय प्रत्याशी व्यासदेव प्रसाद का लगातार शहरी क्षेत्र में सुबह में दौरा चल रहा है। आपको बताते चले कि आज व्यासदेव प्रसाद का दौरा सीवान के खुरमाबाद बस स्टैंड में एक एक घर घर चला, जहां व्यासदेव प्रसाद और उनके बेटे
ठीक बा पीठिया ठोका दे
हमने के आशीर्वाद दे कि भगवान उनके अथी बा
मुकेश कुमार बंटी ने डोर टू डोर लोगों से जाकर के मिल करके और एक बार फिर से जिस तरीके से व्यासदेव प्रसाद ने जो विकास किया है उसके नाम पर वोट मांगने की अपील की गई।
मोदी जी या नीतीश देखे के बाद छह इंच या नौ इंच ओने बा आ मोदी जी या नीतीश जी एने बने एन बानू हो
तो आप देख सकते हैं कि कैसे व्यासदेव प्रसाद के बेटे मुकेश कुमार बंटी घर घर डोर टू डोर जा करके अपने पिता के लिए वोट मांग रहे हैं। आपको बताते चले कि बीजेपी ने इनका टिकट काट दिया, उसके बाद से निर्दलीय ताल ठोक दिए व्यासदेव प्रसाद और आज मैदान में है।
कुशवाहा जिंदाबाद नीतीश कुमार जिंदाबाद नरेंद्र मोदी जिंदाबाद कमला कुशवाहा जिंदाबाद कमला कुशवाहा जिंदाबाद नरेंद्र मोदी जिंदाबाद कमला कुशवाहा जिंदाबाद एनडीए जिंदाबाद
उनका सीधे तौर पर यह मानना है कि बीजेपी की जमानत जब्त हो जाएगी और एक बार फिर से जनता मुझे चुनाव जिता करके पटना के विधानसभा में भेजेगी। उसके बाद से मैं बचे हुए कार्यों को पूरा करके इस सीवान को मॉडल बनाने का काम करूंगा।
तनी पिठिया ठोक दे चाची
आइए दिखाते हैं पूरी रिपोर्ट।
ना ना, ये बेरी एकदम चाची लोग
एकदम।
बदलला पर भाई चेंज हो गया लोकल ना बड़ा
हाँ
ए भाई लगाए लोग का? मोदी जी
जिंदाबाद।
मोदी नीतीश कुमार कमला कुशवाहा जिंदाबाद नरेंद्र मोदी जिंदाबाद तीर छाप।
जिंदाबाद। जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद। प्रणाम चाचा। तीर साहब के वोट देवे के बा, मोदी जी के पार्टी, नीतीश जी के पार्टी।
हाँ हाँ, ठीक।
जी, देख लेवे के बा।
देखे के बाकी देवे के बा।
देवे के बा जी
देवे के बा
एक नंबर बावे हैं?
जी जी तनी पिटिया ठोका जाओ चाचा।
अरे एकदम सोलह आना।
तनी बता दिए सबसे जो हमनी के जीता तनी लेनू।
हाँ जी।
चले ठीक बा देख ले है, देखिए है हमरा बाबा के आशीर्वाद।
है तोरी
बारह बजे ला हरा देम सन जितना विरोधी लोग बा
बारह बजे ले हरा
हाँ
है ऐसन गार्जियन का आशीर्वाद बा तनी बोल दी तनी बोल दी है
दहल जाई। सही में बारह बजे ले हरा दहल जाई
काम ना होई।
ई कौन गौवा है चाचा? छीतनपुर छीतनपुर पूरा रहनु हमनी के साथ
चीतनपुर
क्या होगा
है
हाँ
चचा, क्या होगा इस बार, किसको आप लोग जिताएंगे?
बोली।
लालू जी या नीतीश जी?
नीतीश जी।
क्यों आखिर क्यों नीतीश जी को क्यों?
हाँ, नीतीश जी के
अरे विकास का काम किया है भाई।
ये है।
सब है देख रहे हैं, पानी सानी सब लगल बाटे, बिजली आ गई बाटे, अंधेरा में हमनी का रहत नहीं है जा।
नीतीश कुमार
अच्छा अच्छा।
जिंदाबाद ओ जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद मोदी जी जिंदाबाद मोदी जी जिंदाबाद नीतीश कुमार जिंदाबाद नीतीश कुमार जिंदाबाद
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद।
एनडीए प्रत्याशी कमला कुशवाहा जिंदाबाद
जिंदाबाद जिंदाबाद।
जीतता भाई जीतता,
तीर छाप जीतता
जीतता भाई जीतता,
तीर छाप जीता।
आप देख सकते हैं हमारी टीम लगातार चुनावी क्षेत्रों का दौरा कर रही है और जिस तरीके से अब माहौल बन रहे हैं, ऐसे में अब लग रहा है कि एक तरफ महागठबंधन तो दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी और नीतीश जी को लेकर के आप देख सकते हैं यहाँ पे जेडीयू के जो प्रत्याशी है कमला कुशवाहा के पति संजय सिंह अपनी टीम को लेकर के और ये गांव का दौरा कर रहे हैं। अभी छीतनपुर गांव में है, तमाम यहाँ पे शिवपुर सकड़ा का इलाका है और ये लोग वोट मांग रहे हैं। हालांकि ये इनका कहना है कि नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार के नाम पर हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं, वो सिंबल लेकर भी आए हुए हैं और इसको लेकर के एक बार फिर से ये चाहते हैं कि नीतीश की सरकार बने। वैसे में कमला कुशवाहा को ये चाहते हैं कि एक बार उन्हें विधायक के तौर पे यहाँ से चुन करके इस धरती से और पटना भेजने का काम किया जाए। तमाम तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे समर्थकों के साथ संजय सिंह सुबह से निकले हुए हैं और नारे लग रहे हैं नीतीश कुमार जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। हम इनसे बात करेंगे।
जीतता भाई जीतता
आप देख सकते हैं कितना उमंग है इन लोगों में भरा हुआ है कि किस तरीके से और किस जोश उमंग के साथ ये लोग निकले हुए हैं।
जीतता भाई जीतता।
कुछ गांव के लोग मौजूद हैं। चाचा, क्या कहना चाहेंगे, अभी क्या चल रहा है, नीतीश जी या फिर लालू जी, क्या होगा?
हमनी के तो खैर केहू से कोनो अथी नहीं कि हमनी के भाजपा सब दिना से बने जा चाहे जे भी कैंडिडेट होखे, लेकिन जे भी बात से हमारा गांव खातिर तो कोनो नेता केहू कुछ नहीं के कैले।
जी। अच्छा, तो अब क्या चाहते हैं, फिर से एक बार कमला कुशवाहा के पति यहाँ पे आए हुए हैं?
वो तो वहाँ के अथी भगवान करे से कि यहाँ से जीत के जाई आप ध्यान दी थोड़ा जौन बात इह न चाहल जाई।
जी। क्या चाहते हैं आप इनसे, क्या चाहते हैं आप इनसे?
हमनी के रोड चाही दोसर का चाही विकास विकास चाही।
विकास चाहते हैं, काम चाहिए।
अब देखी राउरे ड्राइवर आयल हन तो कहत रहे कि ई रोड नहीं है, जुगल बाबू हाँ,
जी जी, दिक्कत हो रहा था, यानी कि काम नहीं हुआ इस क्षेत्र में, काम नहीं हुआ इस क्षेत्र में।
अगले बार रमेश कुशवाहा थे
आप क्या चाहते हैं, बताइए बताइए।
सब किसी के लिए हम लोग
अगले बार
जी,
वोट दे रहे हैं भाजपा के, लेकिन कोई यहाँ के लिए इस गांव के लिए कोई नहीं है।
इस बार चाहते हैं कि कुछ हो, जो भी जीत कर जाए।
हाँ, यह बात बा।
आप बताइए, अपना नाम बता दीजिए।
हमारा नाम मोहन सिंह।
आप बताइए क्या कहना चाहेंगे?
रविंद्र सिंह।
जी
हमारे नीतीश कुमार के शासन में विकास हुआ है, जो कि धरातल पर अगले बार रमेश कुशवाहा थे तो राजद और जदयू से मिल कर के लड़े थे, तो उन्होंने हमारे यहाँ कोई विकास का काम नहीं किया, कभी आए भी नहीं।
जी जी जी, ठीक है जी,
और अभी विश्वास है कि अब हमारे कमला कुशवाहा जी चुनाव जीतेगी तो यहाँ के विकास करेगी, उम्मीद है, पूरा उम्मीद।
आपको पूरा उम्मीद है, तो इसलिए अब क्या यहाँ की जनता का क्या मूड है,
मूड है पूरा जदयू के तीर को वोट मिलेगा।
मिलेगा।
हाँ,
आप बताइए चाचा, क्या क्या चाहते हैं इस बार, क्या होना चाहिए? बहुत लोग कह रहे हैं बदलाव होगा, ये होगा, वो होगा, क्या होगा?
अरे होगा क्या, बदलाव तो हो ही रहा है।
जी,
नीतीश का सरकार मैंने कभी विकास का काम किया है, तो हम लोग तो भाजपा समर्थक है और नीतीश कुमार को वोट देंगे, श्योर है एकदम।
अच्छा जी, श्योर है एकदम। क्या कारण है कि आप लोग फिर से नीतीश कुमार और
कारण है कि हम लोग विकास चाहते हैं और विकास हम लोग को मिल रहा है।
अच्छा
हम लोग को लाइट भी मिला, पानी भी मिला, रोड भी मिला, फिर जो बाकी साकी है वो बन जाएगा बाद में।
रोड मिला, शासन सुशासन है।
और राजद की सरकार में
वो कुछ नहीं मिला, गड्ढा मिला, पंद्रह बरिस जंगल राज मिला।
वो तो पंद्रह बरिस का याद है, पंद्रह बारिश हुआ याद आ रहा है।
किस तरह का जंगलराज था?
जंगल राज के लोग जाते थे तो कहीं जाते थे मोटरसाइकिल छीन लिया जाता था, कहीं जाते थे अपहरण हो जाता था।
अपहरण मर्डर।
जी,
पाँच बजे के बाद घर में से कोई डर से निकलता नहीं था।
और अब क्या हो रहा है?
हाँ, अब क्या हम शांति से है, आराम से, जब मर्जी रात में दिन में कहीं भी आते हैं जाते हैं, कोई डर नहीं रहता है कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं है। तो बिल्कुल आपने देखा कि लगातार हम ग्रामीण इलाकों का दौरा कर रहे हैं जीरादेई विधानसभा क्षेत्र में। हालांकि लोग आज भी आ, लोगों का कहना है कि जंगल राज था और उस जंगल राज को हम लोग फिर से एक बार नहीं लाना चाहते हैं। ये जीरादेई विधानसभा क्षेत्र की जनता का कहना है। ऐसे में अब देखना होगा कि जनता क्या कुछ फैसला तीन नवंबर को ईवीएम मशीन में जब एक एक वोट जाएंगे तो उस समय अपना किस तरीके से मतदान और किसके पक्ष में करती है, तो आने वाला वक्त बताएगा। हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे कमला कुशवाहा के पति संजय कुशवाहा। संजय जी, अब देखा जा रहा है कि अ, एक अलग अंदाज में इस बार आप चुनाव अ, लड़ लड़ रहे हैं, हालांकि कई आपकी टीम है अलग अलग क्षेत्रों का दौरा कर रही है, तो क्या कुछ रुझान मिल रहा है, माहौल क्या है जब ल- लोगों के पास आप जा रहे हैं तो?
सबसे पहले मैं तो आपके चैनल को धन्यवाद देता हूँ, साथ ही साथ आप मेरे गार्जियन लोगों का आशीर्वाद मेरे साथ है।
जी।
एनडीए प्रत्याशी कमला कुशवाहा अभी तमाम इलाकों में जा रही हैं। हम लोग अलग अलग इलाकों में एक टीम बना करके घूम रहे हैं।
जी।
हमारी लड़ाई किसी से नहीं है, एक तरफ विकास है और एक तरफ विनाश है।
जी।
पंद्रह साल साल पहले उस समय विनाश होता था और आज पंद्रह साल बाद माननीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विकास की लहर चल रही है।
आज जिस तरीके से देखा जा रहा है कि रमेश सिंह कुशवाहा जो यहाँ के स्थानीय विधायक थे और अब वो बिल्कुल एनडीए से अलग होकर के दूसरे के लिए वोट मांग रहे हैं, तो अ, मंच से भी श्याम बहादुर सिंह ने ललकार दिया बिल्कुल उस तरीके तरीके से, तो क्या लग रहा है, क्या उनके झांसे में लोग आएंगे क्या?
अब वो देखिए, रमेश कुशवाहा जी रिजेक्टेड माल हो गए हैं सीधे तौर पर।
जी।
जिस दिन उनका टिकट कट गया उसी दिन एनडीए प्रत्याशी कमला सिंह कुशवाहा रमेश कुशवाहा पर भारी पड़ गई।
जी।
अब उनका क्या नाम लेना है? जो आदमी समाज से कट गया, अगर अच्छा काम किए होते तो उनका टिकट नहीं कटता, नहीं कटता।
जी।
सीधी बात है। अब उनका हम लोग नाम उम नहीं ले रहे हैं, वो आ, हमारे भाई हैं, भाई रहेंगे और कमला कुशवाहा इस बार जीरादेई से विजयी होंगी।
भाकपा माले को लोग कह रहे हैं कि इस बार हम भारी हैं क्योंकि दोनों वोट एक साथ चला गया है, माले और राजद।
जी, दो दल उनके साथ हैं, चार दल बीजेपी, जेडीयू, हम, वीआईपी, चार पार्टी हमारे साथ है, दो पार्टी उधर है।
जी।
तो आप सोच लीजिए कि हम भारी हैं कि वो भारी हैं। बारह बजे तक माले को हम लोग हरा देंगे।
जी।
बारह बजे तक सेमीफाइनल जिस दिन नॉमिनेशन था उसी दिन हम लोग सेमीफाइनल जीत गए। जिस दिन हमारे राज्य के माननीय विकास पुरुष माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आए थे, उस दिन जन सैलाब बता दिया कि एनडीए प्रत्याशी कमला सिंह कुशवाहा के साथ कितना जन समर्थन है। बात खत्म है। ये लोग जबरदस्ती बतिया रहे हैं, हम लोग जानते हैं विपक्ष नहीं रहा, उस पार्टी, उस दल के साथ हम लोग हैं। कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं है। हमारे सर पर आशीर्वाद है माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का, हमारे सर पर आशीर्वाद है विकास पुरुष माननीय नीतीश कुमार जी का। तो फिर हमारी लड़ाई किससे है? वहाँ है कौन? छः इंची, एक है नौ इंची।
ये क्या है छः इंच नौ इंच क्या थोड़ा साफ बताइए क्या है।
ये तो आप समझ ही रहे हैं कि यहाँ तो आप समझ ही रहे हैं कि छः इंची नौ इंची कौन है।
जी।
पंद्रह साल पहने वाले ये लोग हैं जो चरवाहा विद्यालय बनाया करते थे। यहाँ तो मेडिकल कॉलेज बन रहा है इस पंद्रह साल में, यहाँ तो रोड बन रहा है, यहाँ तो बिजली पहुँचा हुआ है, यहाँ तो साइकिल योजना पहुँचा हुआ है, यहाँ तो गरीब के घर में छः हजार रुपया पहुँचा हुआ है, यहाँ तो लोगों के घर गेहूँ चावल पहुँचा हुआ है, यहाँ तो गैस का चूल्हा जल रहा है। और उस राज्य में क्या था? अपहरण था, बलात्कार था, मर्डर था। उस समय एक मोटरसाइकिल का चाका ब्लास्ट हो जाता था तो सीवान मार्केट में ताला बंद हो जाता था। बिहार के तमाम व्यवसायी लोग दूसरे राज्य में पलायन कर गए थे। आज देख लीजिए, सीना ठोक के लोग सीवान आते हैं, सीवान जाते हैं।
संजय जी, एक सवाल और है कि महागठबंधन को जिताने के लिए तमाम सीटों पर मोहम्मद शहाबुद्दीन की पत्नी उतर चुकी हैं। पहले कभी आप विधानसभा चुनाव में आप नहीं देखे होंगे, कैसे आप निपटेंगे? इसलिए कि मोहम्मद शहाबुद्दीन को कहा जाता है कि आज भी मुस्लिमों के नेता हैं और भी जगहों पे उनकी अच्छी पकड़ है, अब उनकी पत्नी ही भी अब मैदान में उतर गई हैं, तो क्या लग रहा है क्या होगा?
हमने आपसे पहले ही कह दिया कि हमारी लड़ाई, हमारी लड़ाई किसी से नहीं है। और एक बात मैं आपको बताऊं, कमला कुशवाहा जो एनडीए की प्रत्याशी है वह चंद्रशेखर की चचेरी बहन है।
जी।
तो आप समझ लीजिए कि लड़ाई किससे है।
कौन चंद्रशेखर?
हम वही शहीद चंद्रशेखर छात्र संघ के अध्यक्ष जो थे पूरे देश के, जेएनयू के, उनके चचेरी बहन है। हमारी लड़ाई किससे कहाँ है? कौन चेहरा कौन है? चारा घोटाला के सबजाब्ता लालू यादव जी, यहाँ इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, यहाँ आठवां पास और वहाँ इंजीनियर नीतीश कुमार जी। तो फिर हमारी लड़ाई किससे है?
अच्छा ये बताइए कि अगर लोग आपको समर्थन दे रहे हैं तो क्या ये जो गांव है आने में भी काफ़ी परेशानी हो रही है, लोगों को काफ़ी दिक्कतें, क्या कुछ होगा कि ऐसे ही जिस तरीके से बहुत सारे विधायक लोग आए वादा किए हैं वो उसी तरह से चलेगा, क्या होगा? कुछ आपने सोचा है?
एक चीज, एक चीज मैं आपको बताऊं, एक चीज मैं आपको बता दूं, मैरवा के सेमरा पंचायत से हम दो बार मुखिया रहे।
जी जी। जी।
पंचायत रिजर्व हो गया तो सेवतापुर हमारी पत्नी कमला कुशवाहा चली गई चुनाव लड़ने, वहाँ से बीडीसी की चुनाव जीत करके मैरवा के ब्लॉक प्रमुख है। कुछ तो होगा। पंद्रह साल हम लोग पंचायती राज में बने रहे और पार्टी जब सर्वे कराया तो सर्वे में कमला कुशवाहा एक नंबर पर और जो यहाँ के विधायक थे वो चार नंबर पर।
तो हमें सेवा करने का अगर मौका मिला तो जो चाचा जी का जो शिकायत है उस शिकायत को मैं सबसे पहले हम लोग दूर करेंगे और जीरादेई का हम लोग विकास करेंगे। जीरादेई के एक मॉडल जीरादेई बनाने का काम करेंगे।
तो बिल्कुल आपने देखा कि संजय कुशवाहा कमला कुशवाहा के पति हैं, लगातार इनका दौरा चल रहा है और ऐसे में अब देखना यह होगा कि जीरादेई विधानसभा क्षेत्र की जनता किसे अपना विधायक चुन करके बिहार के विधानसभा में भेजने का काम करती है, यह तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। हमारे सहयोगी आशीष कुमार गोलू के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, Ziradei, Siwan.